हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल पर science guru the best. Please like the video, share the video. अगर आप पहली बार आए हो चैनल पर सब्सक्राइब जरूर करना। आज की हमारी क्लास है तत्व यौगिक एवं मिश्रण, element compound and mixtures. Very important questions है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के थ्रू हम ये क्लास करेंगे। मोर देन हंड्रेड क्वेश्चंस है, सारे क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है जो विभिन्न कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में आए हुए हैं और जिनके आगे आने के सबसे ज़्यादा चांसेस है। ये क्लास सबसे इंपॉर्टेंट होने वाली Reet level 2 science math के लिए, Reet level 1 के लिए, RPSC, LDC, Vdo, RRB, SSC, army, Agniveer, इन सभी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए। क्लास की PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से PDF ले सकते हैं। चलो शुरू करते हैं आज की क्लास। सबसे पहला क्वेश्चन है कि वायु इनमें से क्या है? तत्व है, यौगिक है, मिश्रण है या अधातु है? देखो वायु जो है वो एक मिश्रण है और इसमें बहुत सारी गैसें होती है। नाइट्रोजन सबसे अधिक मात्रा में होती है, उसके बाद ऑक्सीजन और ये सब है। तो ये मिश्रण का उदाहरण हो गया कि सबसे अधिक इसमें कि वायु एक मिश्रण है। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से मिश्रण कौन है? इनमें से कौन सा मिश्रण है? पीतल, जस्ता या सोना या तांबा? तो देखो तांबा, कॉपर ये एलिमेंट तत्व है, सोना ये भी तत्व है और जिंक, जस्ता ये भी एलिमेंट है यानी कि तत्व है। पीतल जो है ये मिक्सचर है, इसको हम मिश्र धातु भी कहते हैं। तो मिश्र धातु जो है दो या दो से अधिक अधातु धातुओं अथवा अधातुओं का मिश्रण होता है, तो ये मिश्रण का उदाहरण है पीतल। पीतल और कांसा ये दो मिश्र धातु हैं, दोनों कॉपर की है। पीतल और कांसा दोनों का मेन कंपोनेंट जो मेन है वो दोनों में कॉपर है, तांबा है। अब यहाँ पर कांसे को हम कहते हैं ब्रॉन्ज, ब्रॉन्ज और पीतल को कहते हैं ब्रास। इसके साथ में टिन है कांसे में और पीतल में जो है जिंक है। अब देखो यहाँ से आप याद रख सकते हो, एक ट्रिक मैं बताता हूँ आपको कि देखो ब्रॉन्ज, कांसा को इंग्लिश वर्ड से आप ट्रिक बना सकते हो। ब्रॉन्ज में लास्ट में क्या आ रहा है? ब्रॉन्ज, जेड ई, तो जेड इसके अपोजिट यानी पीतल में है। और ब्रास में लास्ट में क्या आ रहा है? एस एस यानी एस एन, एस एन किस में? अपोजिट यानी कांसे में। तो कांसे में क्या है? एस एन टिल, और ब्रॉन्ज जेड यानी जिंक किस में है? पीतल में। अगला क्वेश्चन है कि कौन एक तत्व नहीं है, इनमें से कौन सा तत्व नहीं है? कांसा, एल्यूमिनियम, सोडियम एवं मरकरी। तो देखो ये बाकी सारे तत्व है, केवल कांसा एक तत्व नहीं है, मिश्रण है और ये दो या दो से अधिक धातुओं का मिश्रण है, मिश्र धातु कहते हैं इसको। अभी मैंने बताया आपको कि पीतल के और कांसे के बारे में, तो ये कॉपर की मुख्य धातु इसमें कॉपर है और कांसे में जो है वो टिन इसका मेन कंपोनेंट होता है। अगला क्वेश्चन है कि कौन यौगिक है, इनमें से यौगिक कौन है? चीनी, सीमेंट, कोल्ड ड्रिंक और टूथपेस्ट, ये तीनों मिश्रण है। चीनी एक यौगिक है, कंपाउंड है और C six H twelve O six ये ग्लूकोज है और इस तरह से सुक्रोज होती है, ऐसी एक दो से ज़्यादा इकाइयाँ इसमें एक साथ होती है। तो ये एक यौगिक है, बाकी बाकी सभी जो है वो मिक्सचर है। ऐसे तत्व जिनमें धातु और अधातु के गुण पाए जाते हैं वो क्या कहलाते हैं? अगर पीरियोडिक टेबल की बात करें आवर्त आवर्त सारणी, तो उसमें धातु और अधातुओं के बीच में एक जिगजैग पट्टी है और उस पट्टी को हम क्या कहते हैं? मल धातु, मिश्र धातु, आदर्श धातु या उपधातु। तो उसको कहते हैं उपधातु। जिसमें धातु और अधातु दोनों के गुण होते हैं उसको हम उपधातु कहते हैं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है उपधातु डी। और ये उपधातुएं बहुत कम है, दस बारह है, बाकी सारे अधिकतर जो है धातुएं और कुछ हैं अधातुएं। इनको पीरियोडिक टेबल के हिसाब से अगर आप याद रखो तो वहाँ से आप याद रख सकते हो। देखो एक ट्रिक है कि बस्सी बस्सी जस्सी बस्सी जस्सी सब टीपो, बी यानी बोरोन, बस्सी एक लड़के का नाम है बस्सी, और ऐसा ही सिलिकॉन, जस्सी यानी जर्मेनियम, और आर्सेनिक, और एस बी एंटीमनी, और टीपो टेलुनियम और पोलोनियम, ये उपधातु है। इनमें से कौन सी उपधातु है? तो अभी हमने बताया आपको कि बस्सी अस्सी बस्सी जस्सी सब टीपो, तो देखो आयरन नहीं है धातु है, मरकरी भी धातु है, ऑक्सीजन जो है वो अधातु है, और आर्सेनिक ये है। बस्सी जस्सी आर्सेनिक, आर्सेनिक एक उपधातु है, मेटलॉइड है। इनमें से द्रव धातु कौन सी है? वह कौन सी धातु जो द्रव होती है? तो कमरे के तापमान पर द्रव अवस्था में पाई जाने वाली धातु जो है वो मरकरी है। जल तो यौगिक है, फास्फोरस धातु है ही नहीं, और ब्रोमीन ये भी धातु नहीं है, मरकरी है। कौन सी धातु विद्युत की कुचालक होती है? वैसे अधिकतर जो धातुएं हैं वो विद्युत की सुचालक होती है, विद्युत की और ताप की। इनमें से वह कौन सी जो विद्युत की कुचालक होती है? तो इसका सही आंसर यहाँ पर क्या है? लेड, निकल, टिन या कॉपर। सही आंसर है लेड, पीबी, ये जो है विद्युत की कुचालक होती है। जल एक यौगिक है, यौगिक है क्यों है? क्योंकि इसमें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन होती है। ये रासायनिक स्थानों द्वारा दो सरल पदार्थों में तोड़ा जा सकता है, या ये ठोस, द्रव और गैस तीनों रूप में पाया जाता है, या इसमें रासायनिक बंधों से जुड़े दो भिन्न तत्व होते हैं। तो सही कारण है यौगिक वही होते हैं जो दो या दो से अधिक तत्वों के आपस में रासायनिक बंध के द्वारा संयोग करने से एक निश्चित अनुपात में संयोग करने से बनते हैं। तो जल में दो तत्व है, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, और उनके बीच में फिक्स अनुपात, एक निश्चित अनुपात है। हाइड्रोजन का यहाँ पर ए दो और ऑक्सीजन का यहाँ पर जो द्रव्यमान है वो सोलह है। अगर इनका अनुपात निकाले तो एक अनुपात आठ, तो इसलिए जल एक यौगिक है। जल में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के भार का आधार पर अनुपात क्या है? तो देखो परमाणु की संख्या के आधार पर तो दो परमाणु हाइड्रोजन के एक परमाणु ऑक्सीजन का अनुपात हो गया दो अनुपात एक, लेकिन बगैर भार भार की बात करें तो हाइड्रोजन का परमाणु भार होता है एक, यहाँ पर दो परमाणु तो दो, ऑक्सीजन का होता है सोलह, तो दो अनुपात सोलह यानी एक अनुपात आठ, तो सही हो गया एक अनुपात आठ डी।
अगला क्वेश्चन है, विभिन्न तत्वों के निश्चित अनुपात में संयोग कर प्राप्त होते हैं, यानी अगर तत्व निश्चित अनुपात में संयोग करे तो क्या प्राप्त होगा? यौगिक, विषमांगी मिश्रण या उपधातु या समांगी मिश्रण। तो देखो, मिश्रण जो है वो रासायनिक रूप से संयोग करने से नहीं बनता, वो भौतिक रूप से संयोग से ही बन जाता है। और रासायनिक रूप से अगर तत्व एक तत्व या विभिन्न तत्व आपस दो, कम से कम दो या इससे अधिक तत्व अगर रासायनिक रूप से एक दूसरे से संयोग करे और निश्चित अनुपात में संयोग करे तो यौगिक बनते हैं। अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी की सतह पर सर्वाधिक मात्रा में कौन सी धातु पाई जाती है? पृथ्वी की सतह के ऊपर सबसे अधिक मात्रा में कौन सी धातु पाई जाती है? एल्यूमिनियम, तांबा, जस्ता या लोहा? सही आंसर है एल्यूमिनियम। सबसे अधिक मात्रा में पाई जाने वाली धातु एल्यूमिनियम है। और वैसे अगर तत्व की बात करें तो ऑक्सीजन भूपृष्ठ पर सबसे अधिक है। निम्न में से कौन सा ना तो तत्व और ना ही यौगिक है? वह कौन है जो न तो तत्व है और न ही यौगिक है? पारा, पारा तो तत्व है, जल यौगिक है, सोडियम क्लोराइड ये जो है आपका यौगिक हो जाएगा, NaCl दो तत्व है और वायु ये मिश्रण है, तो ये ना तत्व है ना ही यौगिक है, मिश्रण है वायु। पदार्थ की चतुर्थ अवस्था कौन सी होती है? पदार्थ की वैसे मुख्यतः तीन अवस्थाएं होती है, ठोस, द्रव और गैस, लेकिन चौथी और पांचवी स्टेज भी होती है। चौथी अवस्था को क्या कहते हैं? प्लाज्मा कहते हैं। और पांचवी को BEC कहा जाता है, बोस आइंस्टाइन कंडेंस, BEC। दो साइंटिस्ट है, एक भारतीय साइंटिस्ट है बोस और एक आइंस्टीन, इन दोनों के नाम में ये BEC वाली कंडीशन या स्टेज पाई जाती है। तो चौथी प्लाज्मा और पांचवी BEC Bose Einstein condense. विरंजक चूर्ण क्या है? विरंजक चूर्ण CaOCl2, ये इसका सूत्र होता है CaOCl2। तो ये क्या है? ये मिश्रण है कि अपरूप है कि यौगिक है कि तत्व है? तो ये है यौगिक। विरंजन के काम में लिया जाता है। विरंजन का मतलब होता है रंग निकालने के लिए। तो कपड़ों में व्हाइट कलर के अलावा बाकी जो रंग है वो निकालने के लिए, दाग धब्बे हटाने के लिए लीलन और कॉटन इंडस्ट्री में इसको काम में लेते हैं। तो ये ब्लीचिंग पाउडर ओ CaOCl2 होता है। निम्न में से किसके कणों को साधारणतः आंखों से देखा जा सकता है? अगर हम विलयन की बात करें तो विलयन तीन प्रकार के होते हैं, निलंबन, कोलाइड और विलयन, या ट्रू विलयन या जिसको हम कहते हैं ट्रू सॉल्यूशन। तो ये तीन है। कणों के आधार पर सबसे छोटे साइज के कण विलयन में होते हैं, उससे थोड़े बड़े साइज के कण कोलाइड में होते हैं, और निलंबन के कण बहुत बड़े साइज के होते हैं। जैसे अगर हमने घोल दिया अगर चौक का पाउडर पानी के अंदर, तो चौक के पाउडर के कण जो है, चौक पाउडर के कणों को हम नंगी आंखों से भी देख सकते हैं, आंखों से देख सकते हैं, तो ये निलंबन है। तो निलंबन के कण बड़ी साइज के होते हैं, इनको नंगी आंखों से देखा जा सकता है। कोलाइड और विलयन के कणों को हम नेकड आई से नहीं देख सकते, इसके लिए हमको कोई इंस्ट्रूमेंट यूज करना पड़ेगा, माइक्रोस्कोप या इस तरह से।
अगला है मिट्टी इनमें से क्या है, विलयन, यौगिक तत्व या मिश्रण। तो देखो मिट्टी जो है वो मुख्यतः उसमें ह्यूमस भी होता है, कुछ गैसेस भी होती है, बाकी सिलिका डाइऑक्साइड मेन उसका कंपोनेंट है ही, तो ये मिश्रण है और विषमांगी मिश्रण है, समांगी नहीं है। मिश्रण दो प्रकार के होते हैं, समांगी और विषमांगी। समांगी मिश्रण वह मिश्रण है जैसे चीनी और नमक का जल में, जिसमें हमें अलग अलग सतह नहीं दिखे, यानी पूरी तरह से दोनों कंपोनेंट जो मिक्स हो गए, पूरी तरह अच्छे से घुल गए, दोनों परतें नहीं बनती अलग अलग, वो समांगी है। और विषमांगी मिश्रण वह मिश्रण होता है जिसमें थ्रू आउट सेम कंपोजिशन नहीं रहता, पूरे सॉल्यूशन में अलग अलग कंपोजिशन होता है, कहीं पर एक कंपोनेंट ज़्यादा, कहीं पर दूसरा कंपोनेंट ज़्यादा। जैसे अगर तेल और पानी का मिक्सचर बनाएंगे तो तेल ऊपर ज़्यादा रहेगा, पानी नीचे ज़्यादा रहेगा। तो मिट्टी एक मिश्रण है। तेल और जल को मिलाने पर हमें किस प्रकार का मिश्रण मिलेगा? तो अभी मैंने बात बताई आपको कि समांगी और विषमांगी दो प्रकार के विलयन होते हैं। निलंबन तो सॉल्यूशन है, यौगिक होगा नहीं। तो इसमें से समांगी मिश्रण जो है वो जैसे जल का, जल में नमक और जल में चीनी, ये समांगी मिश्रण है, क्योंकि दोनों एक दूसरे में पूरी तरह से समा गए, घुल गए हैं, कहीं पर भी कंपोजिशन जो उनका अनुपात है वो अलग अलग नहीं आएगा, डिफरेंट परतें नहीं बनती दोनों के अलग अलग, तो वो तो होता है समांगी मिश्रण। लेकिन तेल और जल जो है वो विषमांगी मिश्रण का उदाहरण है। अगला क्वेश्चन है, समुद्री जल से नमक को किस विधि के द्वारा अलग किया जाता है? तो समुद्री जल से नमक प्राप्त करने की जो मेथड है उसका नाम है एवोपरेशन एंड क्रिस्टलाइजेशन। सबसे पहले एवोपरेशन करके हम झीलों से जैसे एवोपरेशन करते हैं, समुद्री जल से जो है वो क्रिस्टलन के द्वारा, क्रिस्टलीकरण के द्वारा क्रिस्टल्स बना के इसको प्राप्त किया जाता है। तो सही आंसर यहाँ पर क्रिस्टलीकरण है। टिंडल प्रभाव क्या होता है? कोलाइड कणों के द्वारा प्रकाश किरणों का परावर्तन, या कोलाइडल कणों के द्वारा प्रकाश किरणों को सोखना, या कोलाइडल कणों के द्वारा प्रकाश किरणों को फैलाना, या इनमें से कोई नहीं। देखो कोलाइडल और कोलाइडल और निलंबन के कण बड़े आकार के होते हैं, तो ये टिंडल प्रभाव शो करते हैं, यानी जब इनके ऊपर प्रकाश की किरणें गिरती है तो प्रकाश की किरणों को फैला देते हैं, जिससे वो उस सॉल्यूशन के अंदर से, विलयन के अंदर से प्रकाश का रास्ता हमको दिखाई देता है। जबकि अगर ट्रू सॉल्यूशन है, केवल विलयन है, उसमें से अगर प्रकाश की किरणें गिरेगी उसके ऊपर तो वो फैला नहीं पाएगा प्रकाश की, क्योंकि उसके जो पार्टिकल्स है उसके अंदर जो कण है विलयन के, वो इतने छोटे आकार के हैं कि वो प्रकाश की का प्रकीर्णन नहीं कर सकते, फैला नहीं सकते। तो प्रकाश की किरणों को कोलाइडल कणों के द्वारा फैला देना टिंडल प्रभाव है, और टिंडल साइंटिस्ट के नाम पर इसका नाम टिंडल रखा गया है। कोलाइडल विलयन किस प्रकार का मिश्रण है? विषमांगी, समांगी या विषमांगी समांगी दोनों या दोनों से अलग। देखो दो प्रकार के मिश्रण है, समांगी और विषमांगी। तो जो ट्रू सॉल्यूशन है या जिसको हम विलयन कहते हैं, जैसे जल में चीनी, जल में नमक, ये है समांगी। बाकी कोलाइडल और निलंबन ये दोनों जो है ये विषमांगी मिश्रण के उदाहरण है। कोलाइडल का जैसे एग्जांपल की अगर हम बात करें तो कोलाइडल के एग्जांपल हो गया आपका दूध है, स्याही है और ब्लड हो गया हमारा रक्त, ये कोलाइड के एग्जांपल है। तो ये विषमांगी है, हालांकि देखने पर अलग अलग कंपोनेंट दिखाई नहीं देते, लेकिन वो विषमांगी ही है। और निलंबन में जैसे पानी के अंदर चौक पाउडर या पानी में आटा घोल दिया तो ये निलंबन क्या है। बफर विलयन क्या होता है? ऐसा विलयन जो विद्युत का सुचालक है, या ऐसा विलयन जो बहुत अधिक अम्लीय है, या ऐसा विलयन जो बहुत अधिक क्षारीय है, या ऐसा विलयन जिसमें अम्ल या क्षार की थोड़ी सी मात्रा मिलाने पर उसके पीएच मान में कोई परिवर्तन नहीं होता। तो सही आंसर है D. Buffer solution. Buffer solution वह होता है, बफर विलयन वह होता है जिसमें अगर हम अम्ल या क्षार की कोई थोड़ी मात्रा मिला दे तो उसकी पीएच में वो उसको एब्जॉर्ब कर लेता है, उसकी पीएच में चेंज नहीं होता, पीएच वही रहती है और क्षार या अम्ल को मिलाने पर भी उसकी पीएच के मान में परिवर्तन नहीं होता, तो वो बफर सॉल्यूशन, बफर विलयन कहलाता है। अगला, इनमें से कौन कोलाइडल विलयन का उदाहरण है? दूध, रक्त, शाही या तीनों? तो अभी मैंने आपको बताया कि ये तीनों के तीनों जो है वो कोलाइडल सॉल्यूशन के उदाहरण है। अगला क्वेश्चन है, कमरे के छेद के के कारण प्रकाश की किरण प्रवेश करती है तो कौन सी घटना होती है? अगर अंधेरा कमरा है उसमें से कहीं से कोई होल है और वहां से अगर प्रकाश की किरण अंधेरे कमरे में आ रही है तो वहां पर कौन सा प्रभाव होता है? इंद्रधनुष, टिंडल, परावर्तन या अपवर्तन? तो सही आंसर है टिंडल प्रभाव। अंधेरे कमरे में अगर किसी होल से प्रकाश की किरण जब अंधेरे कमरे में आती है तो कमरे के अंदर जो धूल, धुआं के कण और वायु के जो कण है वो प्रकाश की किरण को फैला देते हैं, प्रकीर्णन कर देते हैं। इस वजह से प्रकाश की किरण का रास्ता दिखाई देने लगता है, इसको टिंडल प्रभाव कहते हैं। मिश्रण के अवयवों को भौतिक विधि द्वारा अलग नहीं किया जा सकता है, रासायनिक विधि के द्वारा अलग नहीं किया जा सकता है, या भौतिक विधि द्वारा अलग किया जा सकता है, या सिर्फ रासायनिक विधि द्वारा अलग किया जा सकता है। देखो मिश्रण बनता ही भौतिक मेथड से, जब भौतिक रूप से अगर दो कंपोनेंट को, दो तत्व को या दो यौगिक को या ये तत्व और यौगिक को अगर हम आपस में मिक्स कर दे तो मिश्रण बन जाता है, तो भौतिक विधि से इनको अलग किया जा सकता है। सही आंसर है सी। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सिर्फ एक ही प्रकार के परमाणु से बनता है? तत्व, यौगिक, मिश्रण या विलयन? तो तत्व ही, जैसे मान लो कोई भी तत्व है, जैसे ऑक्सीजन है या सल्फर है या ओजोन है, कुछ भी है, ये सारे तत्व है, ठीक है। तो ये सब एक ही प्रकार के परमाणु से मिलेंगे। सल्फर में आपको केवल सल्फर के ही परमाणु मिलेंगे, ऑक्सीजन में केवल ऑक्सीजन के परमाणु मिलेंगे। यौगिक में दो या दो से अधिक तत्वों से मिलकर बनता है तो उसमें दोनों तत्वों के परमाणु होंगे, तो एक ही प्रकार के परमाणु से जो बनता है वो है तत्व, एलिमेंट। अगर वायु को विभिन्न गैसों का विलयन माना जाए तो निम्न में से कौन सी गैस विलायक होगी? अगर मान लो हमने वायु ऐसे मिश्रण होता है, होमोजीनियस मिश्रण होता है समांगी, इनमें से अगर इसको विलयन मान ले तो कौन विलायक होगा? देखो विलयन के दो कंपोनेंट होते हैं, एक तो होता है विलय जो घुलता है और एक होता है विलायक जो घोलता है। जैसे अगर हमने चीनी में पानी घोला तो जो कम मात्रा में उपस्थित है वो विलय होता है, यानी चीनी और जल यहाँ पर विलायक है। तो ऐसे ही जो सबसे ज़्यादा प्रतिशत जिस गैस का है वो यहाँ पर विलायक का काम करेगी, बाकी गैसें उसमें विलय के रूप में उपस्थित रहेगी। तो सबसे अधिक 78% नाइट्रोजन होती है, तो नाइट्रोजन यहाँ पर विलायक का काम करती है, बाकी ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड और हाइड्रोजन ये सारी वहाँ पर विलय के रूप में काम करती है। अगला क्वेश्चन है, वात युक्त जो एरेटेड ड्रिंक्स होती है, जैसे सोडा जल है या कोक है, इनमें कौन सी गैस विलय के रूप में मौजूद होती है? जल वहाँ पर विलायक है और विलय के रूप में कोई गैस है तो वो गैस कौन सी है? जब हम कोक या पेड ड्रिंक्स ड्रिंक्स की बोतल को खोल खोलते हैं उसका ढक्कन, तो उसमें से सबसे पहले वो गैस जो है वो बाहर निकलती है, तो वो गैस कौन सी है? ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, हीलियम या नाइट्रोजन। सही आंसर है कार्बन डाइऑक्साइड। एरेटेड ड्रिंक्स में कार्बन डाइऑक्साइड गैस होती है। विलयन निलंबन कोलाइड में से किसे शांत छोड़ने पर उसके कण नीचे नहीं बैठे नहीं बैठते हैं? तो देखो, जिसमें कणों की साइज बड़ी है उनको अगर हम इस तरह रखेंगे सॉल्यूशन को तो उसके कण नीचे जमा हो जाएंगे। जैसे कोलाइड के कण नीचे बैठ जाते हैं और निलंबन के कण भी नीचे बैठ बैठ जाते हैं। लेकिन जो ट्रू सॉल्यूशन है, विलयन है, विलयन के कण की साइज इतनी छोटी है कि वो पूरे सॉल्यूशन में थ्रू आउट सेम कंपोजिशन जैसा सब जगह वो बराबर मात्रा में उपस्थित रहते हैं, तो नीचे ऊपर सब जगह समान मात्रा में रहेंगे, नीचे नहीं बैठेंगे। विलयन सही उत्तर है इसका। पोटेशियम तत्व का प्रतीक क्या है? पोटेशियम नाम पोटेशियम, पोटेशियम तो पी से स्टार्ट होना चाहिए, तो पी, पी ओ, के या पी टी। सही आंसर है पोटेशियम का है के। लैटिन में इसका नाम है केलियम और वहां से इसका नाम लिया गया, तो के पोटेशियम का सिंबल है। इसी तरह से सोडियम, कुछ के अलग जो लैटिन नाम है ना उनके याद रखना आप। सोडियम का एन होता है अर्जेंटम, सिल्वर का ए यू होता है, ए जी होता है, ए you gold का होता है, है ना, ये कुछ अलग है। एच जी मारा मरकरी, मर्क, मरकरी जिसको कहते हैं एच जी है, हाइग्रोनियम। निम्न में से किस धातु की अभिक्रियाशीलता न्यूनतम होती है? जितने भी धातु हैं तो उनकी एक अभिक्रियाशीलता या एक सक्रियता श्रेणी होती है। सबसे अधिक क्रियाशील धातुएं जो है वो पोटेशियम सबसे अधिक है, उसके बाद सोडियम है, फिर लिथियम है, फिर कैल्शियम है, फिर मैग्नीशियम है, फिर एल्यूमिनियम है, फिर जिंक है, फिर F E, S N, P B, C U, mercury, silver, gold और प्लेटिनम, ये धातु हैं।
तो पोटेशियम से लेके लास्ट प्लेटिनम तक है, तो सबसे अधिक क्रियाशील धातु पोटेशियम है, उसके बाद सोडियम है, उसके बाद लिथियम है और फिर कैल्शियम है। तो ये पोटेशियम और लिथियम और ये जो धातु है ये अधिक क्रियाशील धातु है, और नीचे वाली जो ये है पारा, सिल्वर, एयू, गोल्ड और प्लेटिनम, ये न्यून क्रियाशील धातु हैं। तो न्यून क्रियाशील धातु हो गया प्लेटिनम। इनको याद रखने के लिए आप एक स्टेटमेंट है उसे याद रख लो। मान लो एक लड़की, इसका नाम है कनालिका, क ना ली का, कनालिका, और वो मुगल है, तो मुगल, मुगल मुस्लिम है, मुगल जाने फैशन, वो फैशन की जानकारी उसको, जाने फैशन पर है, पी बी एच ये धातु होती है, जाने फैशन पे है, क्यों है, और पता भी है उसको कि क्यों है फैशन पे, क्यों है चांदी सोना प्लेटिनम, यानी उसको ये मालूम है कि चांदी सोना प्लेटिनम फैशन पे और क्यों है। तो क ना ली का मुगल जाने फैशन पे है, क्यों है चांदी सोना प्लेटिनम, तो प्लेटिनम इसका सही आंसर है। कपूर को किस विधि के द्वारा शुद्ध किया जाता है? उदरोपातन, आसवन, वर्ण लेखन या निर्वात व आसवन। सही आंसर है उदरोपातन। कपूर, कैम्फर जो है और नौसादर, अमोनियम क्लोराइड और आयोडीन और फिनोप्थेलिन, ये जो है ये उदरोपातन होता है इनमें, यानी अगर इनको ठोस अवस्था से गर्म करें तो सीधे के सीधे गैस अवस्था में बदल जाते हैं, बीच में से द्रव अवस्था नहीं आती। तो ठोस को गर्म करने पर सीधे द्रव गैस अवस्था में बदलना और गैस को ठंडा करने पर सीधा ठोस अवस्था में बदलना, ये उदरोपातन सब्लिमेशन कहलाता है और ये सब्लिमेबल सब्सटेंस है। कपूर, अमोनियम क्लोराइड, आयोडीन और नेप्थेलिन। तो यहाँ से आंसर हो गया उदरोपातन। तत्व प्लम्बम लेब लेड का संकेत क्या है? लेड जिसको कहते हैं, लेड बैटरी में काम आता है मुख्यतः लेड, तो इसको लैटिन में इसका नाम प्लम्बम है, प्लम्बम इसका संकेत है पीबी। परमाणु की खोज करने वाले वैज्ञानिक कौन है? थॉमसन, डॉल्टन, रदरफोर्ड या नील्स बोर। परमाणु की खोज करने वाले जो है वो है डॉल्टन। जॉन डॉल्टन ने एटॉमिक थ्योरी दी थी और परमाणु की खोज डॉल्टन ने की थी। दो या अधिक शुद्ध पदार्थों को किसी भी अनुपात में मिला देने से क्या बनेगा? मिश्रण, गैस, यौगिक या तत्व। तो अगर कोई दो पदार्थ है शुद्ध पदार्थ, तो शुद्ध पदार्थ दो ही होते हैं, केवल तत्व और यौगिक। तो तत्व और यौगिक को अगर किसी भी मिला अनुपात में मिला दिया फिजिकली, भौतिक रूप से, तो क्या बनेगा? मिश्रण बनेगा। निम्नलिखित जोड़े का मिलान कीजिए। मिलान करना है, कुछ तत्वों के नाम दिए और उनका यूज कहाँ होता है वो बताना है। यूरेनियम, कोबाल्ट, आयोडीन और कार्बन। कैंसर का उपचार तो देखो कोबाल्ट का प्रयोग, कोबाल्ट 60 का प्रयोग कैंसर के लिए ये आइसोटोप है। और गोइटर का उपचार, गोइटर गलगंड जिसको कहते हैं, तो ये हमारे गले में जो थायराइड ग्रंथि है उसकी प्रॉब्लम है, और थायराइड ग्रंथि का जो हार्मोन है थायरोक्सिन हार्मोन, वो आयोडीन से बनता है। तो आयोडीन की अगर खाने में कमी है तो गोइटर या गलगंड नाम की बीमारी हो जाती है। और जीवाश्मों की आयु पता कर लग, लगाने के लिए हम कार्बन का एक समस्थानिक है कार्बन चौदह, उसका प्रयोग करते हैं, कार्बन फोर्टीन, तो ये कार्बन का उपयोग करते हैं। और यूरेनियम, प्लूटोनियम और इनका प्रयोग परमाणु रिएक्टर में ऊर्जा उत्पादन के लिए करते हैं। निम्न से कौन सा कथन कपूर और अमोनियम क्लोराइड के बारे में सही है? कपूर और अमोनियम क्लोराइड ये दोनों अकार्बनिक है, ये दोनों कार्बनिक है, दोनों ऊर्ध्वपातित होते हैं, या दो और तीन दोनों सही है? सही आंसर है दोनों ही ऊर्ध्वपातित होते हैं, दोनों में सब्लिमेशन होता है, ऊर्ध्वपातन, ठोस से सीधे गैस में और गैस से सीधा ठोस में बदलते हैं। अमोनियम क्लोराइड और N H four C L ammonium chloride होता है, और ये कपूर। कांस्य के संकट कौन से है? कांसा किससे मिलकर बनता है? एल्यूमिनियम, कॉपर, मैंगनीज और मैग्नीशियम, कॉपर और जिंक, कॉपर और टिन, और कॉपर और ये लेड और टिन। तो देखो मैंने आपको बताया कि कांसा जो है जिसको हम कहते हैं ब्रॉन्ज, ब्रॉन्ज, और ये बनता है कॉपर और टिन से। एक तो है कांसा और एक है पीतल। तो कांसे को तो हम ब्रॉन्ज कहते हैं, एक जो पीतल है मैंने आपको बता दिया इन दोनों के बारे में, पीतल को हम कहते हैं ब्रास। तो इसमें दोनों के दोनों कॉपर के मिश्र धातु हैं, यानी दोनों में कॉपर होगा। अब यहाँ से जेड एन है तो इसमें जेड एन नहीं है, एस एन, एस एन है, यानी ब्रास में एस एन होता है, और यहाँ पर जेड एन है तो जेड एन इसके साथ चला जाएगा, जिंक इसके साथ चला गया, किसके साथ? पीतल के साथ। तो पीतल में तो है जिंक और कॉपर, और कांसा में है कॉपर और टिन। अगला क्वेश्चन है बेकिंग सोडा। बेकिंग का मतलब जो बेकिंग के काम आए, पकाने के काम आए, जो बेक, बेकरी इंडस्ट्री में और खाना पकाने में काम आता है, उसको खाने का सोडा भी कहते हैं। तो ये कौन सा है? सोडियम कार्बोनेट या पोटेशियम क्लोरेट या सोडियम सल्फेट या सोडियम बाइकार्बोनेट। तो सही आंसर है बेकिंग सोडा जो है वो सोडियम बाइकार्बोनेट या sodium hydrogen carbonate N A H C O three होता है। ये इसका सही सूत्र है बेकिंग सोडा। और N A two C O three ये वॉशिंग सोडा, धावन सोडा होता है, इसमें जल होते हैं दस अणु जन जल के होते। अगला क्वेश्चन इसी पर है, वॉशिंग सोडा पर। वॉशिंग सोडा क्या है? सोडियम बाइकार्बोनेट, कैल्शियम कार्बोनेट या हाइड्रेटेड सोडियम कार्बोनेट या सोडियम क्लोराइड। तो देखो सोडियम क्लोराइड होता है ये, सोडियम सॉरी सोडियम कार्बोनेट होता है, सोडियम कार्बोनेट होता है, तो सोडियम कार्बोनेट है। और इसके आगे हाइड्रेटेड इसलिए लगा दिया क्योंकि सोडियम ये N A two C O three ये इसका सूत्र है, और इसमें दस अणु जल के क्रिस्टलीय जल के उपस्थित होते हैं, इसलिए इसको हम हाइड्रेटेड कहेंगे, हाइड्रेटेड सोडियम कार्बोनेट। और सोडियम बाइकार्बोनेट को हम मीठा सो, सोडा, खा, खाने का सोडा या बेकिंग पाउडर भी कहते हैं, ये बाइकार्बोनेट होता है N A H C O three, bicarbonate या हाइड्रोजन कार्बोनेट भी कहते हैं इसको। Calcium carbonate C S C O three होता है, ये मार्बल का, चौक का इनका सूत्र है। और सोडियम क्लोराइड ये खाने का नमक है N A C L. Walking washing soda की बात करते हैं थोड़ा सा कि इसका रासायनिक नाम सोडियम कार्बोनेट है और सूत्र है N A two C O three ten H two O. इसका प्रयोग कांच, साबुन और कागज़ उद्योग में किया जाता है, साफ करने के लिए, जैसे साबुन बनती है इससे और का, कागज़ को साफ करने के लिए इसका उपयोग करता है। और इसके साथ साथ ये भी देखो अच्छा क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है कि जल की स्थायी कठोरता को दूर करने के लिए किसका प्रयोग करेंगे, sodium washing soda, sodium carbonate का प्रयोग करेंगे जल की स्थायी कठोरता को दूर करने के लिए। सिनेबार किस धातु का अयस्क है, वह कौन सी धातु है जिसका अयस्क सिनेबार है? ये फॉर्मूला दे दिया इसलिए आप यहाँ से पहचान सकते हो, बिना फॉर्मूला के भी पूछा जा सकता है। तो सिनेबार मरकरी का यानी पारे का अयस्क होता है, एच जी मरकरी का सूत्र है H G S, mercuric sulphide कहते हैं इसको, मर्क्यूरिक सल्फाइड। निम्न में से कौन सा तत्व यौगिकों की उच्चतम संख्या बनाता है? वह कौन सा तत्व जिसके यौगिक सबसे अधिक संख्या में है, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, क्लोरीन या कार्बन? तो सही उत्तर है कार्बन। कार्बन के सबसे ज़्यादा कंपोनेंट है, 90% कंपोनेंट अकेले कार्बन के ही है, 112 तो टोटल तत्व उनमें से, और इसका अधिक कंपोनेंट कंपाउंड अधिक यौगिक बनाने के कारण है कि एक तो इसमें श्रृंखलन की प्रवृत्ति होती है, यानी एक कार्बन सौ, डेढ़ सौ, पाँच सौ, हजारों कार्बन के साथ में मिलकर एक ऐसे स्ट्रेट चेंज बना चेन बना लेता है। बाकी जो तत्व है वो तीन, चार या सिलिकॉन जैसे छः, सात तक आपस में जुड़ सकते हैं, इससे आगे नहीं जुड़ते। और एक इसकी चार संयोजकता होती है तो चार बंद बना सकता है एक साथ, चार अलग अलग एटम के साथ बना सकता है। और एक इसकी छोटी परमाणु साइज होती है, इसलिए ये स्टेबल ज़्यादा है, स्थायी होता है इसलिए। तांबा और जस्ता की मिश्र धातु किस धातु के रूप में जाना जाता है? तो वह जिसमें तांबा और जस्ता हो। तो देखो तांबा और जस्ता मैंने आपको बता दिया, दो धातुएं हैं, एक में जस्ता है और एक में टिन है। तो जिसमें जस्ता है वो ब्रास है और जिसमें टिन है वो ब्रॉन्ज है। ब्रॉन्ज कहते हैं कांसा को। तो जस्ता किसमें है? ब्रास में है, पीतल में।
परमाणु संयंत्रों में ग्रेफाइट का प्रयोग किया जाता है। ग्रेफाइट कार्बन का एक अपर रूप है, क्रिस्टल अपर रूप है। ये विद्युत का सुचालक होता है, परतीय संरचना होती है, इसका चिकना होता है और इसको लुब्रिकेंट के रूप में भी प्रयोग किया जाता है और यहाँ पर ये मंदक के रूप में काम में आता है। मंदक इसका मुख्य जो काम है परमाणु संयंत्र में, ये ग्रेफाइट की छरें काम में लेते हैं जो न्यूट्रॉन्स वहाँ पर निकलते हैं, न्यूट्रॉन को एब्जॉर्ब कर लेता है, सोख लेता है, तो अभिक्रिया की रेट ऑफ रिएक्शन को कम कर देता है, यानी मंद कर देता है अभिक्रिया को, तो मंदक के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है। परमाणु नाभिक किसने खोजा था? परमाणु के अंदर सेंटर में जो नाभिक होता है जिसमें प्रोटॉन और न्यूट्रॉन रहते हैं और सारा मास द्रव्यमान परमाणु का नाभिक का ही होता है, इलेक्ट्रॉन उसके चारों तरफ चक्कर लगाते हैं। तो इसकी खोज किसने की थी? नाभिक न्यूक्लियस की खोज किसने की थी? तो रदरफोर्ड ने इसकी खोज की थी। अपना जो अल्फा पार्टिकल स्कैटरिंग वाला जो एक्सपेरिमेंट था, अल्फा कणों की बमबारी करवाई इसने गोल्ड फॉइल पे, तो रदरफोर्ड सही है। इनमें से कौन सा विकल्प धातु के बारे में सही है, हमें बताना है। नीचे कुछ आंसर भी दिए हुए, ए और बी सही है कि ए और सी सही है कि ए और डी है या ए बी सी डी सभी है। धातुएं चमकीली होती है, बिल्कुल सही है, इनमें एक चमक होती है, धातु की चमक होती है। ये ताप और विद्युत की सुचालक होती है, हाँ ये भी सही है, बिल्कुल ताप की और विद्युत की सुचालक होती है। ये तार के रूप में खींचे जाने योग्य होती है, इनके तार बनते हैं, तन्य होती है और ये प्रतिध्वनि पूर्ण होती है, यानी सोनोरस होती है, इनको पीटने पर इनमें से साउंड निकलता है और ये डक्टाइल होती है, आघात वर्धन्य होती है। तो ये सारे स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, डी यहाँ पर सही आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन है कि वह कौन सी वस्तु है जिसे छोटे सरल रासायनिक वस्तुओं में विभाजित नहीं किया जा सकता तथा वह एक प्रकार के परमाणु से मिलकर बनती है। तो वह वस्तु जो एक ही प्रकार के परमाणु से मिलती है, जिसमें एक ही प्रकार के परमाणु है, वह कंपाउंड है कि गैस है कि तत्व है कि मिश्रण है। तो सही आंसर है तत्व है, जिसको और आगे छोटे कंपोनेंट में नहीं डिवाइड किया जा सकता। आप यौगिक को तत्वों में बांट सकते हो, लेकिन तत्व वह सबसे सिंपलेस्ट है, basic form of the matter, जो एक ही प्रकार के परमाणु से मिलकर बनते हैं। तत्व में तो कम से कम दो, सॉरी यौगिक में तो कम से कम दो तत्वों के परमाणु होंगे या अधिक के भी हो सकते हैं, लेकिन तत्व जो है वो एक ही प्रकार के परमाणु से मिलकर बनेंगे। तत्व समान प्रकार यानी समान परमाणु क्रमांकित परमाणु से बने हुए शुद्ध पदार्थ को तत्व कहते हैं। और जैसे hydrogen, nitrogen, oxygen, sulphur, sodium, copper, पारा, ये सभी तत्व है। लगभग कितने प्रकार के रासायनिक तत्व पृथ्वी पर पाए जाते हैं? पृथ्वी पर पाए जाते हैं। वैसे अभी तक हमने 112 को डिस्कवर कर लिया, इसमें से कुछ सिंथेसाइज्ड कृत्रिम में बनाया गया। पृथ्वी पर लगभग 92 के आसपास ऐसे तत्व है जो प्राकृतिक है, प्रकृति में मिलते हैं। तो पृथ्वी पर मिलने वाले हम इनमें से वैसे तो एग्जैक्ट आंसर कोई नहीं है, लेकिन ये फोर्थ वाला ठीक है कि 100 के आसपास।
ब्रह्मांड में सबसे प्रचुर तत्व कौन सा है? पृथ्वी की नहीं, पूरे ब्रह्मांड की बात हो रही है। तो पूरे ब्रह्मांड में प्रचुर तत्व कौन सा है? ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड या सिलिकॉन? तो सही आंसर है हाइड्रोजन। तारों और सूर्य में और बाकी जो है वहाँ सबसे ज़्यादा यही है, हाइड्रोजन ही है। हाइड्रोजन के बाद में नंबर दो पर हीलियम है। हाइड्रोजन संलयन अभिक्रिया के द्वारा हाइड्रोजन के नाभिक, हीलियम के नाभिक बनाते हैं सूर्य पर। तो सही आंसर यहाँ पर हो गया हाइड्रोजन। हाइड्रोजन एक रासायनिक तत्व है और ये आवर्त सारणी का सबसे पहला तत्व है। इसका एक परमाणु क्रमांक एक है जो सबसे हल्का भी है। अच्छा, ये भी अच्छा क्वेश्चन है कि सबसे हल्का तत्व कौन सा है, तो हाइड्रोजन है। ब्रह्मांड में, पृथ्वी पर नहीं है, ब्रह्मांड की बात हो रही है। सबसे प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। तारों और सूर्य का अधिकांश द्रव्यमान जो है वो हाइड्रोजन से ही बनता है। निम्न में से किसमें हाइड्रोजन मुक्त अवस्था में पाया जाता है? मुक्त अवस्था में, फ्री स्टेट में, only hydrogen found as a hydrogen atom. प्राकृतिक गैस में नहीं, पानी में नहीं, वहाँ पर संयुक्त अवस्था में ऑक्सीजन भी है साथ में, पेट्रोलियम में भी नहीं है, हाइड्रोकार्बन है उसके साथ में, कार्बन भी है, सूर्य ये सही है, यहाँ पर मुक्त अवस्था में हाइड्रोजन पाया जाता है। हाइड्रोजन के जो नाभिक है वो हीलियम के नाभिक बनाते हैं, नाभिक के संलयन से, और इस कारण जो ऊर्जा उत्पन्न होती है वो सूर्य की ऊर्जा का स्रोत है। वातावरण में सबसे अधिक मात्रा में मौजूद तत्व कौन सा है? वातावरण में सबसे अधिक मात्रा में, वातावरण की बात हो रही है देखो, तो वातावरण में यानी वायुमंडल में, वायुमंडल गैस से मिलकर बनता है और गैसों में सबसे अधिक कौन है? नाइट्रोजन है 78%, बाकी नंबर दो पे ऑक्सीजन है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो गया ये आपका नाइट्रोजन। थोड़ी बात करते थे बाकी गैसों के परसेंटेज के बारे में। किसी गैस का परसेंटेज आपसे पूछा जा सकता है किसी क्वेश्चन में, तो उसको याद रखना आप। वायुमंडल हवा का सर्वाधिक घटक नाइट्रोजन है और नाइट्रोजन 78% होती है, 78.008, और ऑक्सीजन इक्कीस प्रतिशत ट्वेंटी वन मानते हैं, ट्वेंटी पॉइंट नाइन फाइव है। ऑर्गन लगभग एक परसेंट के आसपास, ninety three percent, zero point nine three percent, और कार्बन डाइऑक्साइड के परसेंटेज zero point zero zero three percent है और एक परसेंट के आसपास जलवाष्प होती है। तो ये वायुमंडल का संगठन है। वे दो गैसें जो सम्मिलित रूप से पृथ्वी के वायुमंडल का लगभग निन्यानवे परसेंट बनाती है, तो सबसे अधिक नाइट्रोजन अठहत्तर प्रतिशत और उसके बाद नंबर दो पर ऑक्सीजन, ये दोनों मिलकर निन्यानवे परसेंट कंपोजिशन संगठन वायुमंडल का कौन बनाती है? नाइट्रोजन और ऑक्सीजन। अगला है वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड का गैस का प्रतिशत कितना है? तो ये वही क्वेश्चन है, थ्री पॉइंट जीरो या जीरो पॉइंट थ्री या जीरो पॉइंट जीरो थ्री या जीरो पॉइंट जीरो जीरो थ्री। सही आंसर है zero point zero three, zero point zero three, zero point zero three three percent ये कार्बन डाइऑक्साइड का संगठन कंपोजिशन है वायु में। वायुमंडल में पाई जाने वाले कार्बन डाइऑक्साइड की प्रतिशत मात्रा कितनी है? दस परसेंट, सात परसेंट, पाँच परसेंट या लेस देन वन परसेंट? तो सही आंसर है चौथा, एक से भी कम percent, zero point zero zero three percent ये कार्बन डाइऑक्साइड वायु में पाई जाती है।
निम्न में से किस गैस की प्रतिशत मात्रा आयतन में वायुमंडल में सबसे कम है? तो आयतन मात्रा प्रतिशत में सबसे कम कार्बन डाइऑक्साइड की है। क्वेश्चन तीन तरीके से इस तरह अलग अलग पूछा जा सकता है। भूपटल पर पाया जाने वाला सबसे प्रचुर तत्व कौन सा है? भूपट्टी पर सबसे ज़्यादा कौन सा तत्व पाया जाता है? कार्बन, नाइट्रोजन, कैल्शियम या ऑक्सीजन? सही आंसर है ऑक्सीजन। सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला भूपट्टी पर जो तत्व है वो ऑक्सीजन है। रासायनिक रूप से जल क्या है? एक पेरोक्साइड है कि एक हाइड्रोक्साइड है कि एक ऑक्साइड है कि कोई नहीं? तो ये ऑक्साइड है, एच टू ओ, ऑक्सीजन जिसके साथ लग गया वो सारे ऑक्साइड होते हैं, है ना। पेरोक्साइड में तो हाइड्रोजन दो होती है, एच टू ओ टू, ये पेरोक्साइड हो गया। तो सही आंसर है कि ये हाइड्रोजन का ऑक्साइड है। निम्न से कौन एक यौगिक के रूप में और एक तत्व के रूप में भी वर्गीकृत किया सकता है? जिसको हम यौगिक भी कह सकते हैं, उसको एक तत्व भी, सॉरी एक अणु भी कह सकते हैं, अणु भी है। तो ऑक्सीजन ये अणु तो है लेकिन तत्व है, यौगिक नहीं है। कच्चा तेल ये तो मिश्रण हो गया, और सोडियम ये तत्व है, और पानी ये यौगिक भी है और अणु भी है। तो जो यौगिक भी है और अणु भी है वो क्या है? पानी। किसको मैग्नीशियम का दूध कहते हैं? मैग्नीशियम का दूध, मैग्नीशियम ऑक्साइड एम जी ओ या magnesium hydroxide M G O O two, M G O H two या मैग्नीशियम क्लोराइड M G C L two या नन ऑफ द अबव. सही आंसर है मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। इसको मैग्नीशियम का दूध कहते हैं और ये एंटासिड के रूप में काम आता है, प्रति अम्ल के रूप में। एसिडिटी जो हमारे आमाशय में खटी डकारें, जलन, ये जो एसिडिटी होती है, इसके उपचार के लिए जो हम इनो वगैरह लेते हैं तो उसमें ये एंटासिड के रूप में, प्रति अम्ल के रूप में होता है, और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की वजह से ये एसिडिटी होती है, तो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के प्रभाव को खत्म करने वाला क्षार है ये, हल्का दुर्बल क्षार है, माइल्ड बेस होता है ये, तो पानी में घुलकर दूध जैसा दिखता है ये। मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड एक अकार्बनिक यौगिक है और इसका रासायनिक सूत्र M G O H two है। ये मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का कहलाता है क्योंकि जल में घुलकर दूध जैसा दिखता है। इसका उपयोग पेट की अम्लता दूर करने के लिए रूप में, प्रति अम्ल के रूप में, एंटासिड के रूप में इसका प्रयोग करते हैं। अगला क्वेश्चन है कि शुष्क बर्फ क्या है? जमी हुई बर्फ या ठोस जमी हुई कार्बन डाइऑक्साइड या जमा हुआ पानी या जमी हुई ऑक्सीजन। तो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को, जमी हुई कार्बन डाइऑक्साइड को शुष्क बर्फ कहते हैं। बर्फ के जैसी दिखती है और ठंडक पैदा करती है। चूने के पानी को दूधिया करने वाली गैस कौन सी है? तो देखो चूना कैल्शियम हाइड्रोक्साइड होता है, सी ए ओ एच टू। अगर इसमें हम कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रवाहित करें तो चूने का पानी जो ट्रांसपेरेंट होता है, पारदर्शी होता है, वो दूधिया हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? क्योंकि यहाँ पर एक नया कंपाउंड बन गया, कैल्शियम कार्बोनेट बन गया, सी A C O three. तो इस कैल्शियम कार्बोनेट चौक का, मार्बल का, इनका सबका यही सूत्र है। तो ये सफ़ेद होता है, एकदम सफ़ेद झक। तो ये बनने की वजह से चूने का पानी दूधिया हो जाता है। तो गैस कौन सी है? कार्बन डाइऑक्साइड। ये कार्बन डाइऑक्साइड का कैरेक्टरिस्टिक टेस्ट है। अगर कार्बन डाइऑक्साइड गैस पैदा हो रही है कहीं पर और पता करना है कि कौन सी गैस प्रोड्यूस हुई, तो उस गैस को चूने के पानी में प्रवाहित करो। अगर चूने का पानी मिल्की हो गया, दूधिया हो गया, तो इसका मतलब वो गैस कार्बन डाइऑक्साइड है। तो सही आंसर है यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड। गोबर गैस में मुख्यतः क्या होता है? इसका मेन कंपोनेंट क्या है? गोबर गैस बायोगैस है, बायोगैस गोबर गैस एक ही चीज़ है। और इसका मेन कंपोनेंट जो है मीथेन होता है, सी एच फोर, सबसे अधिक साठ से सत्तर पचहत्तर परसेंट तक ये होती है। इसके बाद में कार्बन डाइऑक्साइड होती है। थोड़ा बात कर लेते हैं इसके कंपोजिशन की। गोबर गैस में मुख्य रूप से मीथेन होती है सी एच फोर, और ये घरेलू ईंधन के रूप में प्रयुक्त होती है। गोबर गैस का संगठन इस तरह से है, देखो मीथेन पचपन परसेंट सत्तर परसेंट तक हो सकती है, और नंबर एक और नंबर दो पर है कार्बन डाइऑक्साइड पैंतीस परसेंट के बाद तीस से चालीस परसेंट हो सकती है, हाइड्रोजन सात पॉइंट चार परसेंट, नाइट्रोजन दो पॉइंट छः परसेंट और हाइड्रोजन के सल्फाइड, हाइड्रोजन सल्फाइड, ये कुछ अंश होते हैं। तो मेन इसका कंपोनेंट क्या है? मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड। बायोगैस का मुख्य रासायनिक संगठन है, तो बायोगैस और गोबर गैस एक ही चीज़ है, मुख्य संगठन वही है जो गोबर गैस का है, यानी मीथेन, उसके बाद कार्बन डाइऑक्साइड। तो यहाँ पर भी सही आंसर हो गया मीथेन, तीसरा। अगला है लेड सल्फेट का रासायनिक सूत्र क्या है? लेड सल्फेट, तो लेड होता है पीबी और सल्फेट होता है एसओ फोर, ठीक है। सिंदूर का रासायनिक नाम क्या है? H two S, H G S या पी बी एस या F E S. H G S cinnabar है ये, तो अयस्क है मरकरी का, जिसको मर्क्यूरिक सल्फाइड कहते हैं। और सिंदूर का ये तो H two S hydrogen sulphide है, P B S lead sulphide, ये है कार्बन सल्फाइड, ये है एच जी एस। सिंदूर जो है वो सिनेबार भी कहते हैं इसको, H G S mercuric sulphide, ये सिंदूर का रासायनिक सूत्र है। अगला क्वेश्चन है कि किस गैस में सड़े हुए अंडे की जैसी गंध आती है? Sulphur dioxide, hydrogen sulphide, nitrous oxide या सी ओ टू। सही आंसर है सड़े अंडों के जैसी बदबू वाली गैस जो है वो एच टू एस है, हाइड्रोजन सल्फाइड है। जल गैस मिश्रण है, देखो दो गैस हैं, एक तो जल गैस है और एक है प्रोड्यूसर गैस यानी उत्पादक गैस है, दोनों के बारे में बताऊंगा आपको अभी। जल गैस किसका है मिश्रण? कार्बन मोनोऑक्साइड और नाइट्रोजन, कार्बन मोनोऑक्साइड और जल, कार्बन मोनोऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन और एच टू। तो देखो सही आंसर है यहाँ पर कार्बन मोनोऑक्साइड और एच टू हाइड्रोजन। अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, फिर दोनों का आपको मैं ट्रिक से बता दूंगा आपको। जल गैस, वाटर गैस एक कृत्रिम गैस होती है और इसमें कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन एच टू का मिश्रण होता है। कोयला गैस के साथ मिलकर जल गैस ईंधन का काम करती है और इससे बड़ी मात्रा में हाइड्रोजन तैयार की जाती है। पेट्रोलियम और मेथिल अल्कोहल का संश्लेषण भी इसके द्वारा किया जाता है। तो कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन का मिश्रण क्या कहलाता है? जल गैस।
उत्पादक गैस, प्रोड्यूसर गैस क्या है? कार्बन मोनोक्साइड और नाइट्रोजन, कार्बन मोनोक्साइड और हाइड्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड और हाइड्रोजन। तो यहाँ पर भी इसका मेन कंपोनेंट एक तो कार्बन मोनोक्साइड है और साथ में जो है वो दूसरा कंपोनेंट वो है नाइट्रोजन एन टू। तो सही आंसर है C O two plus N two. अब देखो मैं आपको बता रहा हूँ कि एक तो उत्पादन गैस हो गई, एक है जल गैस, इससे पहले वाले क्वेश्चन में जिसकी हमने बात की थी जल गैस, तो ये भी कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन से है, यानी कि दोनों गैसें, उत्पादन गैस, प्रोड्यूसर गैस और जल गैस, दोनों के दोनों किसकी है? कार्बन मोनोऑक्साइड की है। तो एक तो कार्बन मोनोऑक्साइड याद हो गया कि भाई दोनों कार्बन मोनोऑक्साइड का मिश्रण है, तो कार्बन मोनोऑक्साइड में है। अब जल, जल में क्या होता है? हाइड्रोजन ऑक्सीजन होती है, तो ऑक्सीजन को छोड़ दो, क्या बचा? हाइड्रोजन। तो जल गैस में क्या है? हाइड्रोजन है कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ में, और उत्पादन गैस में नाइट्रोजन है। कौन सा क्षार नहीं है इनमें से? कौन सा क्षार नहीं है? Magnesium hydroxide, potassium hydroxide, sodium hydroxide या अमोनियम हाइड्रोक्साइड। सही आंसर है अमोनियम हाइड्रोक्साइड, ये कार्बनिक यौगिक है, बाकी सारे के सारे ये क्षार है। हालांकि हाइड्रोक्साइड OH इसमें भी आता है, लेकिन ये अकार्बनिक यौगिक है और ये क्षार नहीं है। अगला क्वेश्चन है, फ्लिट ग्लास का प्रयोग किया जाता है खिड़की का शीशा बनाने में, आईना बनाने में, प्रिज्म या हेडलाइट। सही आंसर है प्रिज्म बनाने के लिए फ्लिंट ग्लास का प्रयोग किया जाता है। सुमेलित करो, कुछ पाउडर्स दिए हुए और फिर इनके फॉर्मूलाज है कि क्या क्या है, तो ये मेरे को बताना है कौन सा सही सुमेलित है। देखो सबसे पहले ब्लीचिंग पाउडर है, तो ब्लीचिंग पाउडर होता है कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड C A O C L two, ठीक है। तो कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड कहाँ पर है? यहाँ पर देखो कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड, ये तीसरा, ये ब्लीचिंग पाउडर है। बेकिंग पाउडर होता है sodium bicarbonate N A H C O three, sodium bicarbonate या सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट कहते हैं इसको। तो सोडियम बाइकार्बोनेट कहाँ पर है? सोडियम बाइकार्बोनेट, ये एक नंबर, ये सही है। और वॉशिंग सोडा है, ये होता है sodium carbonate, sodium carbonate N A two C O three. लेकिन ये हाइड, इसके साथ जल के अणु भी होते हैं, दस जल के अणु होते हैं, तो इसको हम बोलेंगे डेका हाइड्रेट, दस को डेका बोलते हैं, तो डेका हाइड्रेटेड सोडियम कार्बोनेट, ये होता है आपका washing soda. Gypsum, gypsum calcium sulphate होता है, जिंक जो है वो calcium sulphate C A S O four two H two O, दो यहाँ पर जल के क्रिस्टलीय अणु होते हैं two H two O, calcium sulphate, तो कैल्शियम सल्फेट डाईहाइड्रेटेड, ये इसका सही है, कैल्शियम सल्फेट डाईहाइड्रेटेड। और प्लास्टर ऑफ पेरिस ये इसी जिप्सम से बनाया जाता है निर्जलीकरण के द्वारा। इसमें से जब जल के एक और आधा अणु अगर निकल गया तो उसके बाद में ये बचता है कैल्शियम हेमीहाइड्रेट, हेमी यानी हाफ, कैल्शियम हेमीहाइड्रेट, ये पीओपी है, plaster of Paris. Next question भी यही है, मैच, मैच द कॉलम वाला। हाँ, यहाँ पर कुल अम्ल है और वो किस में पाया जाता है ये बताना है। तो सिट्रिक अम्ल ये नींबू कुल में के सभी फ्रूट्स में पाया जाता है, तो सिट्रिक अम्ल नींबू में पाया जाता है। और ब्यूटेरिक अम्ल, ब्यूटेरिक अम्ल जो है वो मक्खन में पाया जाता है, एसिटिक अम्ल सिरके में पाया जाता है और लैक्टिक अम्ल दूध में पाया जाता है। लैक्टोज शर्करा का जब लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया के द्वारा जब दूध को दही में बदला जाता है तो लैक्टिक एसिड बनता है। तो सिट्रिक एसिड नींबू में, ब्यूटेरिक अम्ल मक्खन में, एसिटिक एसिड सिरके में और लैक्टिक एसिड दूध में पाया जाता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे तत्व यौगिक और मिश्रण पर। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो आप इसको लाइक करना, अगर पसंद नहीं आया तो आप इसको डिसलाइक भी कर सकते हैं। अगर आप पहले चैनल पहली बार आए तो सब्सक्राइब जरूर करना, अपने फ्रेंड्स के साथ वीडियो को शेयर करना। मिलेंगे अगले वीडियो में जिसमें और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस किसी इंपॉर्टेंट टॉपिक पर। तब तक जय हिंद।